नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम महादेव शिव की एक ऐसी चमत्कारिक घटना के बारे में आपको बताने वाले हैं, जिसे सुनकर दोस्तों आप सभी के भी रोंगटे उठ जाएंगे और थोड़े समय के लिए आप सभी भी इस गहरी सोच में पड़ जाएंगे कि यह चमत्कार कैसे हो सकता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक ही अनुरोध करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप सभी ने हमें हमारे Instagram अकाउंट MAHADEV MIRACLE पे अगर फॉलो नहीं करा है तो सबसे पहले जाइए और वहाँ पर फॉलो करिए, उसके बाद यह वीडियो पूरा देखिए। दोस्तों, यह वीडियो की जो घटना है, यह घटना हमें लिखकर भेजते हैं रमेश जी। जी हाँ दोस्तों, रमेश जी हमें बताते हैं कि आज से पाँच साल पुरानी बात है, मैं और मेरा पूरा परिवार सोमनाथ महादेव दर्शन करने जाने की योजना बना चुके थे। वहाँ पर जाने के लिए हमें बस का सहारा लेना पड़ा था, क्योंकि हमारा परिवार थोड़ा बड़ा था, जिसके कारण कार में हम सभी नहीं समा सकते थे। तो परिवार के सभी सदस्यों ने मिलकर बस से जाने की पूरी पूरी योजना बना ली थी। अब दोस्तों, परिवार में बच्चे होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, सभी तरह के लोग होते हैं। अब बस से यह लोग निकल चुके थे। यात्रा थोड़ी लंबी थी, एक दिन दो रात इनको पूरी ही यात्रा में बिताने थे। अब दोस्तों, उस यात्रा के बीच में इनके साथ कुछ ऐसी घटनाएं होती है एवं साथ ही कुछ ऐसे चमत्कार होते हैं जिसे रमेश जी ने हमें बताया तो सुनकर हम भी हैरान हो गए और रमेश जी अभी तक इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं। तो दोस्तों, होता ही कुछ यूँ, रमेश जी हमें लिखकर बताते हैं कि पूरा परिवार सोमनाथ महादेव दर्शन को निकल चुका था। यात्रा आधी पूरी हो चुकी थी, रात का समय चल रहा था, कुछ एक से डेढ़ बजे थे। हम घने जंगलों से बस की सहायता से निकल रहे थे। रोड बहुत ही कच्चा था और जंगल बहुत ही घना था। मेरा बड़ा भाई मेरे पास बैठा होता है और मेरा बड़ा भाई कहता है कि यह जंगल कोई मामूली जंगल नहीं है। इस जंगल में बहुत से ऐसे आदिवासी लुटेरे रहते हैं जो कि यहाँ पर कभी भी हमला कर देते हैं और बड़ी-बड़ी बसों को और बड़े-बड़े व्यक्तियों को लूट लेते हैं। अब उनकी यह बात सुनकर पहले तो मैं भी डर गया। उसके बाद मैंने सोचा कि हम तो महादेव दर्शन को जा रहे हैं तो ऐसा कुछ होना तो मुमकिन नहीं है। दोस्तों, रमेश जी हमें बताते हैं कि मेरे यह बोलने के पश्चात पूरा परिवार तो शांति से सो जाता है। मैं ड्राइवर के साथ आगे केबिन में उसी के पास वाली सीट पर बैठ जाता हूँ। हम पाँच से दस किलोमीटर आगे जाते हैं और कुछ यूँ होता है हमारे साथ, जिस घटना ने मुझे आज तक इस सोच में डाल रखा है कि आखिर वह व्यक्ति कौन था जो हमारी सहायता को आया था। दोस्तों, होता है कुछ यूँ कि रमेश जी जब आगे जाकर बैठ जाते हैं, ड्राइवर बस चला रहा होता है, दस किलोमीटर यह लोग आगे जाते हैं और उनकी बस में अचानक कुछ गड़बड़ी होती है, जिसके कारण चलती चलती बस अचानक रुक जाती है। अब दोस्तों, पूरे घने जंगलों में जहाँ दूर दूर तक ना ही लाइट है, ना ही कोई मकान है, ना ही कोई व्यक्ति दिखता है। ऐसे घने जंगलों में जब इनकी बस खराब हो जाती है तो रमेश जी पूरे परिवार को तो नहीं बताते हैं। सबसे पहले ड्राइवर के साथ स्वयं उतरते हैं, उसके बाद पूरी घटना का परीक्षण करते हैं। ड्राइवर बोलता है, यह तो बड़ी मुसीबत हो गई है, बस के इंजन में कुछ ऐसी खराबी आई है जो मेरे तो समझ नहीं आ पा रही है। अब दोस्तों, घने जंगल में जहाँ ना ही मोबाइल में नेटवर्क आता है, ना ही कोई व्यक्ति सहायता को दिखता है। ऊपर से रमेश जी के मन में और भी डर था कि यहाँ आसपास लुटेरे भी बहुत ज़्यादा होते हैं, जानवरों का भी डर होता है, कभी भी कोई भी हमला कर सकता है। इसी डर के साथ रमेश जी महादेव शिव का नाम लेते हुए पुनः बस में आते हैं, अपने बड़े भाई को जगाते हैं। बड़े भाई और वह सभी बस के बाहर आते हैं और देखते हैं तो बस पूरी तरह खराब रहती है। अब दोस्तों, उम्मीद की कोई किरण नहीं दिखती है। रात के पौने दो बज चुके थे, सुबह होने में काफ़ी समय बाकी था। पूरी रात घने जंगलों में बितानी थी, कोई और आसरा नहीं दिख रहा था। सभी व्यक्ति सभी उम्मीद छोड़ चुके थे। अब दोस्तों, करते भी तो उस जगह आके रमेश जी क्या करते। सभी यात्री पुनः बस में बैठ गए, एक दूसरों को फ़ोन लगाने की बहुत कोशिश कर रहे थे, पर किसी के भी मोबाइल में नेटवर्क नहीं आ पा रहा था। अब दोस्तों, रमेश जी महादेव शिव का मन ही मन नाम लेते रहते हैं, क्योंकि रमेश जी और उनके जो बड़े भाई हैं वह जानते हैं कि उस जंगल में कितना खतरा है, कभी भी उनके साथ कुछ भी हो सकता है। या तो कोई जानवर हमला कर सकते हैं या जो लुटेरे रहते हैं कोई भी आ सकता है। अब रमेश जी मन ही मन महादेव शिव को याद करे जा रहे थे। और दोस्तों, आपने एक बात तो सुनी ही होगी कि अगर आप महादेव को सच्चे मन से याद करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में महादेव आपकी सहायता करने के लिए आ ही जाते हैं। और ऐसा ही कुछ रमेश जी के साथ भी होता है। उस घने जंगलों में जहाँ पर दूर दूर तक, कोसों दूर दूर तक, जहाँ तक नज़रों में कोई भी नहीं आ रहा था, केवल सूखी पड़ी झाड़ियाँ ही दिखाई दे रही थी। उन घने जंगलों से न जाने कौन एक व्यक्ति निकल कर आता है, जिसे देखकर तो पहले रमेश जी बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, परंतु वह अपने परिवार को नहीं बताते हैं। रमेश जी सोचते हैं कि कोई ना कोई इधर से आ रहा है। अब सामने से रमेश जी को एक व्यक्ति आता दिखता है, परंतु रमेश जी अंदर से बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हैं। वह अनजाने में, जल्दबाजी में ऐसे ही किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों, वह व्यक्ति आता है और आते आते इनकी ही बस के पास आ जाता है। अब दोस्तों, वह बस का दरवाज़ा खटखटाता है, परंतु रमेश जी डर के मारे दरवाज़ा नहीं खोलते हैं। परंतु वह व्यक्ति दो मिनट हो जाते हैं, तीन मिनट हो जाते हैं, कुछ नहीं करता है, वहीं खड़ा रहता है और दरवाज़ा खटखटाता रहता है। अब दोस्तों, रमेश जी बहुत हिम्मत कर कर इनके बड़े भाई को बुलाते हैं और फिर दोनों मिलकर उस व्यक्ति से बात करने की कोशिश करते हैं। और जैसे ही यह बस से उतरते हैं, वह व्यक्ति पूछता है, इस घने जंगलों में तुम क्यों यहाँ पर खड़े हो? इतना खतरा मोल लेने की आवश्यकता क्या है?
बस से आगे क्यों नहीं बढ़ते हो? तब रमेश जी उस व्यक्ति पर थोड़ा भरोसा करते हैं और उसे सभी घटना बताते हैं कि हम महादेव शिव के दर्शन को जा रहे हैं, सोमनाथ महादेव दर्शन करने जा रहे हैं, परंतु इस घने जंगल में हमारी बस यहाँ पर अभी इस स्थिति में ख़राब हो चुकी है, जहाँ पर हमारे पास ना ही कोई मैकेनिक है, ना ही किसी बस सुधारना आती है और ना ही दूर दूर तक मोबाइल का नेटवर्क दिख रहा है और ना ही कोई व्यक्ति दिख रहा है। एक आप दिखे हो, आप भी पता नहीं क्यों आए हो, किस रूप में आए हो। वह व्यक्ति कहता है कि चिंता मत करिए, आप सभी बस में बैठिए, मुझे पाँच मिनट दीजिए। रमेश जी फिर चौंक जाते हैं कि पाँच मिनट में ऐसा तुम क्या कर लोगे? वह व्यक्ति बोलता है कि मैं आपको पुनः बोल रहा हूँ कि आप चिंता मत करिए, बस में बैठ जाइए, आपकी यात्रा बहुत ही कुशल होगी और इस यात्रा का आनंद जो आएगा आपको पूरी ही उम्र भर याद रहेगा। यह बात सुनकर रमेश जी थोड़े हैरान होते हैं। फिर इनके भाई बोलते हैं कि चल अपन अंदर बैठ जाते हैं। अब दोनों भाई जाकर बस में बैठ जाते हैं। वह व्यक्ति ना जाने कुछ ना कुछ इंजन में करता है, बस में कुछ ना कुछ करता है और पाँच मिनट बाद ड्राइवर को आके बोलता है चालू कर कर देखिए। अब दोस्तों ड्राइवर बस चालू करता है, बस चालू नहीं होती है, फिर से वह व्यक्ति जाता है और फिर से कुछ ना कुछ करता है और फिर आकर बोलता है कि अब चालू कर कर देखिए। और दोस्तों आप यकीन नहीं मानेंगे, वह बस वहाँ पर शुरू हो जाती है, चालू हो जाती है। फिर ड्राइवर और रमेश जी उतरते हैं उसे धन्यवाद कहने के लिए, परंतु वह व्यक्ति कहता है कि अभी नहीं, अभी सब अंदर ही बैठे रहिए, अभी मैं दो मिनट फिर कुछ कर कर आता हूँ, फिर आइएगा। वह व्यक्ति फिर जाता है बस के इंजन के पास कुछ करने, परंतु दोस्तों बहुत देर हो जाती है, दस मिनट बीत जाते हैं, पंद्रह मिनट बीत जाते हैं, ड्राइवर दिखता है तो कोई दिखाई नहीं देता है। फिर ड्राइवर रमेश जी से कहता है कि वह व्यक्ति जो बस सही कर रहा था, बस तो सही है, परंतु वह व्यक्ति बहुत समय बीत चुका, अभी तक नहीं आया। रमेश जी कहते हैं आता ही होगा, परंतु दोस्तों ड्राइवर के मन में वो सवाल उठते हैं और उसका मन नहीं मानता है तो वह देखने चले ही जाता है। परंतु जब ड्राइवर पहुंचता है तो वह देखता है कि वहां पर कोई भी व्यक्ति नहीं है। अब दोस्तों ड्राइवर आता है और रमेश जी को बुलाता है कि वहां पर तो वह व्यक्ति दिखाई ही नहीं दे रहा है। रमेश जी और उनके बड़े भाई उतरते हैं और जाकर फिर से देखते हैं। तो दोस्तों आप यकीन नहीं मानेंगे, दूर दूर तक जहां तक रमेश जी की, ड्राइवर की एवं उनके भाई की नजरें जाती है, दूर दूर तक उन्हें कोई भी व्यक्ति दिखाई नहीं देता है। अब यह बात रमेश जी को समझ नहीं आई है। बोलते हैं हमने बस के ऊपर चेक करा, बस के नीचे चेक करा, घनी झाड़ियों में चेक करा, पूरे जंगलों में चेक करा, कहीं पर भी उस व्यक्ति का कोई भी नामो निशान हमें दिखाई नहीं देता है। न जाने कौन व्यक्ति आया था, हमारी बंद पड़ी बस को चालू कर गया, हमारी मुसीबत को हल कर गया और गायब हो गया। हमने ढूंढने की बहुत कोशिश करी, बहुत प्रयत्न करा कि कुछ सहायता हमारी ओर से हो सके तो हम उस व्यक्ति की कर दें, परंतु वह व्यक्ति हमें नहीं दिखा। दोस्तों, रमेश जी ने जब यह घटना हमें बताई तो हम भी इस घटना को सुनने के बाद थोड़ा चौंक गए। फिर जब रमेश जी ने बोला कि उसके बाद मैं बहुत ही आसानी से, बहुत ही आराम से सोमनाथ महादेव दर्शन को पहुंचा, आराम से दर्शन करे और खुशी खुशी पूरे ही परिवार के साथ आराम से घर लौट आया। तो दोस्तों, फिर हम भी इस बात को समझ गए कि जो व्यक्ति महादेव शिव के दर्शन करने निकलता है, उस व्यक्ति के साथ कोई ऐसी घटना नहीं होती है जिससे उसका विश्वास थोड़ा कम हो सके। तो दोस्तों, आपको यह घटना सुनने के बाद क्या लगा है? क्या सचमुच यह चमत्कार था? वह व्यक्ति जो आया था, क्या सचमुच महादेव शिव ही कोई रूप लेकर आए थे? आप अपनी सोच हमें नीचे कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके लिए बस इतना ही। हम आपसे जल्द मिलेंगे अगली एक और इसी नई चमत्कारी घटना के साथ। तब तक दोस्तों, अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो ज़रूर करिए और आपकी जो सच्ची घटना है हमारे साथ वहाँ पर शेयर करिए। हम आपकी घटना लाखों लोगों तक पहुँचाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।